सीमाओं से परे, जैसा कि शीर्षक से स्पष्ट है, सीमाओं से परे, सीमाओं से बाहर। मुगल काल में वैदेशिक संबंधों की भी चर्चा करना आवश्यक है, क्योंकि इस काल में कई कारणों से मुगल सम्राटों ने विदेशी शासकों से संबंध बनाए। यदि उसकी हम बात करें तो इनके जो मुगल काल के वृत्त चित्र हैं, उस काल की जितनी रचनाएँ हैं, उसमें उनमें हम देखते हैं कि शाहजहान शाहजहान का अर्थ राजाओं का राजा, ऐसे सामान्य पदों से लेकर, सामान्य पदवियों से लेकर जहांगीर यानी विश्व पर अधिकार करने वाला, ऐसी बड़ी बड़ी पदवियां दी जाती थीं। तो जिन लोगों को, जो लोग ऐसी पदवियों को ग्रहण करते थे, ऐसी महत्वपूर्ण पदवियों को लेते थे और जो इसमें धारणा, इस धारणा पे विश्वास करते थे, इससे ये बात स्पष्ट है कि मुगल बादशाह, मुगल शासक लोग देश की सीमाओं से परे भी राजनैतिक अपने दावे प्रस्तुत करते रहे होंगे। सफावी और कांधार, ये नाम शुरू में भी बार बार आया है। सफावी और कांधार मध्यकाल में अफगानिस्तान, मध्य एशिया और ईरान, इससे भारत की सीमा को अलग करने के लिए, अलग करता हुआ जो हिंदू कुश पर्वत है, वह एक तरीके से नेचुरल फ्रंटियर बन गया है। एक तरीके से वो प्राकृतिक सीमा बन गई थी और ये सीमा पर्वतों से बनी हुई अत्यंत महत्वपूर्ण भी थी, विशेष महत्वपूर्ण थी, इसका विशेष महत्व था। मुगल शासकों ने ईरान एवं तुरान के पड़ोसी देशों के साथ उन्होंने अपने राजनयिक संबंध और राजनीतिक संबंध भी बनाए थे और उसका कारण था कि इस सीमा के नियंत्रण पर वे काफ़ी निर्भर करते थे। यानी सीमा उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण थी और सीमा का नियंत्रण उससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण था, क्योंकि यही स्पष्ट करता था विभिन्न साम्राज्यों के बीच की सीमा रेखा को। मुगल शासकों का तो ये निरंतर प्रयास रहा, सतत कोशिश की कि ये जो सामरिक महत्व की जितनी चौकियां हैं यहाँ पर कांधार और इस क्षेत्र में, उन सफावी जैसे क्षेत्रों में, वहाँ पर इन चौकियों पर उनका पर्याप्त नियंत्रण हो कुशल नियंत्रण स्थापित हो और उसके साथ ही ये कोशिश रहती थी कि सुनिश्चित करें कि ऐसा नियंत्रण हो कि वो उस तरफ़ से हिंदू कुश के बाहर से आने वाले खतरों से अपने को बचाए रख सकें। कंधार मुगल और ईरानी साम्राज्य की सीमा पर स्थित था। अगर दोनों ही साम्राज्यों के लिए इसका विशेष महत्व था तो इस बात, यह बार बार स्पष्ट होता है। क्योंकि कांधार दो सीमाओं पर स्थित होने के कारण अपनी महत्ता बनाए रखता था। सोलहवीं सदी के शुरू में कांधार के प्रश्न पर ही मुगलों और ईरानियों के बीच बड़े तनावपूर्ण संबंध हुए थे और जो हुमायूं था, जो निर्वासित किया गया था, उसने ईरानी सेना की ही सहायता से पंद्रह में कांधार को जीता। मदद किसकी ली? ईरानी सेना की। और कांधार पर पुनः विजय प्राप्त की, लेकिन अपने वचन के अनुसार उसने इसे ईरानी शाह को नहीं सौंपा। उसने वादा किया था कि हम विजय प्राप्त करने के बाद कांधार आपको सौंप देंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। हुमायूं की मृत्यु के दो वर्ष बाद कांधार पर ईरान ने पुनः अधिकार स्थापित कर लिया था और इस प्रकार कांधार कभी भारत का हिस्सा तो कभी ईरान का हिस्सा और कभी स्वतंत्र क्षेत्र बनता रहा, बिगड़ता रहा। कांधार को जीतने के बाद वचन के अनुसार ईरानी शासक को कांधार न सौंपना, वह भी ईरानी शासकों को नागवार गुजरा था और उन्होंने तुरंत ही हमला कर कांधार पर अपना कब्जा कर लिया। पंद्रह सौ पंचानवे में अकबर के काल में अकबर अंततः पुनः कांधार पर कब्जा करने में सफल हुआ। पंद्रह में गद्दी पर आता है अकबर और पंद्रह में जाकर कांधार पर वह पुनः कब्जा करता है। यह एक बहुत बड़ी घटना थी। उसका, उसके जो एम्पायर है, उसका जो साम्राज्य था, वह बहुत अति विस्तारित हो गया, अति विस्तृत हो गया। अकबर ने यदि प्रभुत्व तो जमा लिया, लेकिन ईरान के जो सफावी दरबार के जो थे, वे लोग अपने संबंध बनाए रखे और साथ ही साथ कांधार पर दावा भी करते रहे। मुगल सम्राट जहांगीर ने 1613 में ईरानी शासक शाह अब्बास के दरबार में कांधार को मुगल अधिकार में जोड़ने की वकालत करने के लिए एक राजदूत भेजा था, क्योंकि कांधार बहुत महत्वपूर्ण इलाका था। और कांधार पैतृक दृष्टि से भी देखा जाए तो किसी समय बाबर ने कांधार में ही अपने को बादशाह घोषित किया था। तो इन आधारों को लेकर जहांगीर ने ईरानी सत्ता के सामने अपने राजनयिक भी भेजे, अपने राजदूत भी भेजे, लेकिन उसका कोई असर नहीं हुआ, कांधार हाथ से चला गया और जहांगीर को अपने देश में सफलता भी नहीं मिली। 1622 में तो ईरानी सेना ने कांधार को घेर लिया और मुगल सेना जो थी उसकी हार हुई। वहाँ पर सफावियों का अधिकार हो गया। सफाई, सफावी वंश ईरान का वंश कहलाता है, ईरान का शासकीय वंश। तो इस प्रकार सफावी वंश की पुनः स्थापना हुई, उनका अधिकार हो गया नगर पर भी और किले पर भी। अब भारत से वो ईरानियनों के पास गया और ईरानियनों से अंतः मंगोल लोगों ने कांधार पर कब्जा कर लिया। 1638 में मंगोलों ने ईरानियों को पराजित कर कांधार को अपने अधिकार में लिया। लेकिन ये जो ज़्यादा समय नहीं चला और अंततः सोलह में ईरानियनों ने कांधार पर पुनः कब्जा कर लिया। यानी कांधार को लेकर काफ़ी ऊहापोह भारतीय सम्राट, ईरानियन सम्राट, मंगोल सत्ता इनके बीच में होती रही। और उसका कारण क्या था? कांधार की लोकेशन, कांधार की वह स्थिति जहाँ वह दो तीन साम्राज्यों के बीच में मिला हुआ था, उसकी सीमाएँ मिली हुई थी। सोलह सौ उनचास, सोलह सौ बावन और तिरपन में शाहजहां ने फिर कोशिश की, लेकिन कांधार कभी उसके बाद मुगल साम्राज्य का हिस्सा नहीं बन पाया। और अंततः ईरान का कब्जा उस पर जम गया और मुगलों का जो सीमांत प्रदेश में, इस क्षेत्र में जो सुरक्षा के लिए जो उन्होंने इसको एक कवच के रूप में उपयोग किया था, वह बड़ा कमज़ोर हो गया। तो इस तरह हम देखते हैं कि जो कांधार को लेकर जो उठापटक मचती रही, ऊहा पोह मचती रही, सफावी, मंगोल और भारत के बीच में, भारतीय सम्राटों के बीच में जो खींचतान होती रही, उसका खामियाजा एक तरीके से अंततः यही हुआ कि कांधार तो गया ही गया, उसने शाहजहां के शासन को भी एक तरीके से कमज़ोर कर दिया और वहीं से उसके पतन की बात शुरू होती है, मुगल साम्राज्य के पतन की। ऑटोमन साम्राज्य ऑटोमन साम्राज्य एक इतना विस्तृत साम्राज्य था जो पश्चिम की ओर, भारत के पश्चिम की ओर फैला हुआ आगे की तरफ, कि इनके साथ मुगलों ने अच्छे संबंध बनाए रखने की भरसक कोशिश की और इसके पीछे कुछ उद्देश्य था, इसके पीछे कुछ मकसद था। ये ऑटोमन का जो पूरा क्षेत्र है, उस साम्राज्य का जो पूरा क्षेत्र है, इस क्षेत्रों की महत्ता इस बात पे थी कि यहाँ पे बहुत सारे व्यापारिक केंद्र थे और बहुत सारे तीर्थ स्थल भी थे। तो यदि मुगल सम्राटों को यह सुनिश्चित करना था कि भारतीयों के लिए वे तीर्थ स्थल खुले रहें, भारतीयों के लिए व्यापार मार्ग खुला रहे, तो आवश्यक था कि वे ऑटोमन सम्राटों के साथ उनके संबंध मधुर हों। जहाँ तक मक्का मदीना की बात है, विशेष रूप से यह स्थल इस्लाम धर्म में बहुत अहमियत रखता है और इसलिए मक्का मदीना तीर्थ स्थल के जाने के रास्ते की उपलब्धता ने यह आवश्यक कर दिया मुगल सम्राटों के लिए कि वे उस मार्गों पर जिनका नियंत्रण है उनके साथ दोस्ताना व्यवहार रखें, उनके साथ अच्छे संबंध बनाए रखें। मूल रूप से जो मुगल सम्राट थे, मुगल शासन था, वो धर्म और वाणिज्य के विषयों को मिलाकर देखते थे लोग। यानी मक्का, मदीना, इस्लाम, ये निश्चित रूप से उनके मन में रहता था, लेकिन साथ ही व्यापार, वाणिज्य, लाभ, मुनाफा, ये भी उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण था और धर्म और वाणिज्य को मिलाकर वे अपनी नीतियों में बदलाव लाते थे, अपनी नीतियाँ निर्धारित करते थे।
जो लाल सागर आप देख रहे हैं, लाल सागर के पास अदन और उसके साथ ही मोवा। अदन और मोखा क्षेत्र में जो बंदरगाह थे, इन बंदरगाहों से बहुत सारा सामान भारत से निर्यात होता था। भारत से निर्यात होने वाले सामान यहीं उतारे जाते थे। और मुगल सम्राटों की एक तरह से एक नीति हो गई थी कि वहाँ सामान को निर्यात करने पर जो बिक्री जो बिक्री करने पर जो आय होती थी, उस आय का काफ़ी हिस्सा वे वहाँ के फ़कीरों को और वहाँ के धार्मिक स्थलों को एक तरीके से दान में दे देते थे। इसीलिए जो मैंने कहा कि धर्म और वाणिज्य को वो साथ साथ देख के चलते थे तो मुनाफा आदि को वहीं दान के रूप में बहुत से सम्राटों द्वारा दिया जाता था। अकबर, जहांगीर, शाहजहां, हाँ, लेकिन जहाँ तक औरंगज़ेब की बात है, उसका मंतव्य थोड़ा अलग था। औरंगज़ेब कतई पसंद नहीं करता था कि भारत से निर्यात की गई चीज़ों से होने वाली जो बिक्री है या उससे जो आय है, वहाँ जो आय होती है, उस आय को हम वहीं के वहीं दान के रूप में दे दें, इस नाम से कि मक्का मदीना और फ़कीरों को वहाँ दान दे दिया जाए। और इसको नापसंद करते हुए औरंगज़ेब ने कहा, उसका अपना विचार था कि ये तो ऐसे ही है, ईश्वर का घर यदि मक्का मदीना है तो ईश्वर का घर तो यहाँ भी है। तो इसलिए ये जो दान आदि जो हो रहा है वो हम भारत में ही दें, भारत के ही लोगों को दे दें। मुगल दरबार में जेसूट धर्म प्रचारक। जेसूट यूरोप के पादरी लोग, यूरोप के धर्म प्रचारकों को, ईसाई धर्म के प्रचारकों को कहा जाता है। यूरोप के विवरणों में सबसे ज़्यादा प्राचीन, यदि हम यूरोपीय विवरणों की भारत के ग्रंथों में, भारत के पुस्तकों में बात करें, तो सबसे पुराना विवरण जो मिलता है वह इन्हीं धर्म प्रचारकों, इन्हीं जेसूट धर्म प्रचारकों का यहाँ आने का वृत्तांत, जिसका विवरण हम पाते हैं। यूरोप ने इन जेसूट धर्म प्रचारकों, यात्रियों और राजनयिकों और साथ ही व्यापारियों के माध्यम से भारत के बारे में बहुत कुछ जाना, भारत संबंधी जानकारी प्राप्त की और तदनुसार उन्होंने अपना अपना दिशा निर्धारित किया। उल्लेखनीय है कि पुर्तगाल के जो व्यापारी थे, पुर्तगाल के व्यापारी जब पंद्रहवीं शताब्दी के अंतिम समय में जब उन्होंने समुद्री रास्ते की खोज की और उस समय तक वे समुद्री मार्ग से उन मार्गों का अनुसरण करते हुए जब वे भारत पहुँचे तो तटीय नगरों में, भारत के जितने समुद्री किनारे हैं, उन किनारों में उन्होंने एक तरीके से बंदरगाहों का, व्यापारिक केंद्रों का जाल बिछा दिया था। तो सोलहवीं शताब्दी में इसी प्रकार भारत आने वाले जेसूट शिष्टमंडल जेसूट शिष्टमंडल और ये जो व्यापार जो था, ये दोनों इसी साम्राज्य के विस्तारण का ही एक भाग कहा जा सकता है, उसी का एक हिस्सा कहा जा सकता है। अकबर स्वयं भी ईसाई धर्म को जानने का बड़ा उत्सुक था, बहुत उत्कंठ, उसके लिए बड़ी उत्कंठा थी उसके मन में, और इसी उत्कंठा का परिणाम था कि जेसूट पादरी ईसाई धर्म प्रचारक उसके काफ़ी निकट आए। उसने अपना एक दूत मंडल गोवा भेजकर जेसूट्स पादरियों को मुगल दरबार में आने के लिए उसने आमंत्रित किया, उसने उनको सूचना भेजी, अनुरोध भेजा और परिणाम स्वरूप जो पहला जेसूट प्रतिमंडल था, शिष्ट मंडल था, 1580 में भारत आया। फतेहपुर सीकरी के मुगल दरबार में पहुँचा और दो वर्ष वहाँ रहा। ये अकबर के ही काल की घटना है। इन जेसूट, ये जो प्रचारक थे, इन्होंने अकबर को ईसाई धर्म के बारे में बड़े विस्तार से बताया, समझाया और अपने धर्म का प्रतिनिधित्व करते हुए इन्होंने इबादत खाना में होने वाले धार्मिक वाद विवाद में भी भाग लिया। अकबर समय समय पर इस तरह के धार्मिक संगोष्ठियाँ, धार्मिक गोष्ठियाँ आयोजित करता रहता था। इन जेसूट्स ने उसमें भाग भी लिया। पंद्रह सौ इक्यानवे और पंचानवे में दो और शिष्टमंडल लाहौर के मुगल दरबार में भेजे गए थे। ये भी जेसूट शिष्टमंडल ही थे। इन जेसूट विवरणों का आधार मूल रूप से व्यक्तिगत प्रेक्षण है, व्यक्तिगत सूचनाएँ हैं। उनमें हमें बादशाह के चरित्र और उनकी व्यक्तिगत विचारधारा के बारे में जानकारी मिलती है और ये जेसूट लोगों का अकबर पर बहुत प्रभाव था।
जो सार्वजनिक सभाएँ होती थी, ये जसूट लोग अकबर के बहुत पास, अकबर के सिंहासन के बहुत पास बैठा करते थे। इनका स्थान अकबर के सिंहासन के बड़ा नज़दीक होता था। और जो शिकारी अभियान होते थे, जो विभिन्न क्षेत्रों में दौरे होते थे, शासकीय दौरे, और अभियानों और अधिकार के क्षणों में भी ये जसूट लोग प्रायः उनके साथ रहते थे और बच्चों को, उनके बच्चों को शिक्षा देते थे। तो इस प्रकार जसूट्स का अकबर काल में, मुगल काल में हम अच्छा खासा प्रभाव देखते हैं।
जसूट विवरण मुगल कालीन राज्याधिकारों और उनके सामान्य जीवन के विषय में फारसी इतिवृत्तियों में दी गई सूचनाओं की अच्छी तरह पुष्टि करता है। दूसरे शब्दों में, जो इतिहास का, मुगलकालीन इतिहास का पुनर्निर्माण यदि हम उसकी बात करें तो ये सुनिश्चित करना था कि तत्कालीन शाही मदद से लिखे गए ग्रंथों के तथ्यों की का एक तरीके से उनके तथ्यों का एक तरीके से पुष्टि कैसे की जाए? तो वो पुष्टि के लिए ये जसूट के द्वारा दिए गए जो विवरण हैं, पादरियों के द्वारा दिए गए जो वृत्तांत हैं, ये बड़े काम आए हैं। अकबर के औपचारिक धर्म पर प्रश्न, दीन इलाही, अकबर का दीन इलाही क्या है? इस पर कुछ सवाल उठना स्वाभाविक ही है। जसूट शिष्ट मंडल, जिनका हम पूर्व में ज़िक्र कर चुके हैं, जो ईसाई पादरियों का पश्चिमी यूरोप से आया हुआ प्रतिमंडल प्रतिनिधिमंडल हुआ करता था, ये जो इस बात से बड़े प्रभावित थे कि अकबर ने जिस तरीके से उनके स्वागत का में प्रदर्शन किया, जिस तरीके से उसने इस बात का अब खुशी ज़ाहिर की, उनके स्वागत की, उससे ये लोग बहुत प्रभावित हो गए। और ईसाई धर्म सिद्धांत में बादशाह के रुचि को देखकर उनको ऐसा लगा कि शायद बादशाह धर्म परिवर्तन का संकेत दे रहे हैं। ऐसी भी अनुभूति इन जसूट्स को हुई अकबर के व्यवहार को लेकर। और इस बात को हम पश्चिमी यूरोप में जो तत्कालीन समाज में जो धार्मिक असहिष्णुता बढ़ रही थी, दिन ब दिन जो बढ़ती जा रही थी या असहिष्णुता का जो माहौल हो रहा था, उसके परिप्रेक्ष्य में हम विशेष रूप से समझ सकते हैं।
मॉन्सरेट ने टिप्पणी की है कि राजा इस बात की बहुत कम परवाह करता था कि सभी को उसके धर्म के अनुपालन की अनुमति देकर उसने वास्तव में सबका तिरस्कार ही किया। अकबर एक उदारवादी, बहुत सहिष्णु सम्राट था और भारत में धर्मनिरपेक्ष राज्य, जिस रूप में हम आज भारत, आज धर्मनिरपेक्षता को समझते हैं, उस रूप में वह एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र की स्थापना करना चाहता था। इसीलिए उसने धार्मिक विद्वेष की भावना को समाप्त करने के लिए भरसक प्रयास किया। जन सामान्य को एक दूसरे से निकट लाने की काफ़ी कोशिश की और कई प्रमुख धर्मों के संतों, धर्म मुखियाओं, उनको इकट्ठा करने का प्रयास किया। यही प्रयास जो अकबर का था अंततः उसे दीन इलाही के रूप में प्रस्फुटित हुआ, दीन इलाही के रूप में फलीभूत हुआ, जिसे तबाहिद इलाही या दैवी एकेश्वरवाद के नाम से जाना जाता है। दैवी एकेश्वरवाद। 1875 में अकबर ने अपनी राजधानी सीकरी में एक इबादत दाने का निर्माण कराया। ये जो इबादत खाना था, एक तरीके से प्रार्थना गृह या बोलिए पूजा गृह हुआ करता था। इसके निर्माण के पीछे, इसको बनाने के पीछे, इस इबादत खाने को बनाने के पीछे उद्देश्य मात्र यही था कि धार्मिक विषयों पर विचार विमर्श हो, वाद विवाद हो और धर्म के जो भौतिक तत्व हैं उनका पता लगाया जा सके, किसी निष्कर्ष पर निकला जा सके, धर्म को बेहतर समझा जा सके। शुरू के दो साल में इबादत खाना में केवल शेख, सैयद और उलेमा ही वाद विवाद और विचार विमर्श के लिए आते थे, क्योंकि अन्य को अनुमति नहीं थी। यानी 1875 में निर्माण हुआ तो प्रारंभिक दो वर्ष 1877-78 तक केवल शेख, सैयद और उलेमा, बस इन्हीं इस्लाम धर्म से जुड़े लोगों का ही यह प्लेटफॉर्म हुआ करता था। परंतु बाद में 1578 में सम्राट ने बड़ी उदारता दिखाते हुए वास्तव में धर्म निरपेक्षता का उदाहरण देते हुए उसने इस इबादत खाने के द्वार हिंदू, जैन, पारसी और जसूट इन सब के लिए खोल दिया।
फरवरी पंद्रह में लगभग सभी प्रमुख धर्मों के नियम और अच्छे सिद्धांतों का संकलन किया गया और एक नए धर्म संघ की स्थापना की गई। ये घटना है पंद्रह की, यानी अकबर के शासन में आए हुए पंद्रह के इतने वर्षों बाद इस तरह का एक समागम बनाया गया जिसमें सभी धर्मों की अच्छी बातों को लिया गया, सभी धर्मों के अच्छे सिद्धांतों को लिया गया और एक नए धर्म संघ की स्थापना की गई जिसे दीन इलाही के नाम से हम सब जानते हैं, दीन इलाही के नाम से प्रसिद्ध है। वास्तव में अकबर का दीन इलाही यदि देखा जाए तो उसके माध्यम से उसने भारत में एक तरीके से एकता स्थापित करने की कोशिश की। उसका प्रयास था कि इस जरिए मात्र हिंदुओं और मुसलमानों को, मात्र इस्लाम और हिंदू धर्म को ही निकट न लाए, बल्कि उसके साथ साथ पारसी, जैन, ईसाई और अन्य माध्यम भी जुड़े। इसके प्रचार से ये तो तय है कि धार्मिक सहिष्णुता लोगों में बढ़ी, सद्भावना लोगों में बढ़ी और प्रजा में भी एक तरीके से सहनशीलता विकसित हुई, इसमें कोई दो मत नहीं। तो दीन इलाही का एक तो ये अच्छा परिणाम निकला, उसके साथ ही साथ ये भी देखा गया कि ये शायद दीन इलाही का ही परिणाम था कि कम से कम कुछ समय तक जो धार्मिक अत्याचार हो रहे थे वो समाप्त दिखे। और इसका श्रेय इतिहासकार या तत्कालीन रचनाकार ये लोग दीन इलाही की भावना को ही देते हैं। दीन इलाही ने जब हिंदू और इस्लाम धर्म को निकट लाया और उसके साथ ही साथ जैन धर्म, पारसी और ईसाई धर्म के मूल विचारों का भी इसमें सम्मिश्रण दिखा, तो निश्चित रूप से हम कह सकते हैं कि आने वाले समय में जो राष्ट्रीय भावना पनपी, उसकी शुरुआत शायद यहीं से हुई होगी, इसमें कोई शंका नहीं होनी चाहिए। भारत में जो राष्ट्रीय राज्य की जो कल परिकल्पना आई, संभवतः इसी जगह से प्रस्फुटित हुई होगी। दीन इलाही अकबर द्वारा पंद्रह में इसने एक ये चीज़ जारी की थी, एक संघ बनाया था और समरूपता इसका सिद्धांत था। सभी एक हैं, सभी धर्मों के अच्छे अच्छे तत्वों को इसमें लिया गया था, अच्छी अच्छी बातों को डाला गया था और निश्चित रूप से प्रमुखता तो इसमें हिंदू धर्म और इस्लाम धर्म की थी, लेकिन अन्य धर्मों के मूल तत्वों को, अच्छे तत्वों को इसमें सम्मिलित किया गया था, उसका सम्मिश्रण किया गया था। ऐसा भी कहा जाता है कि अकबर के अलावा केवल राजा बीरबल ही ऐसे थे जो मृत्यु पर्यंत इस धर्म के, इस दीन इलाही विचारधारा के अनुयायी रहे। अकबर की मृत्यु के बाद केवल 19 लोगों ने दीन इलाही को अपनाया। दस दबस्तान मजहब जो तत्कालीन एक पुस्तक है, उसके अनुसार इस बात की पुष्टि होती है कि अकबर के बाद ही बहुत कम संख्या में इस धर्म को या इस विचार को अपनाए जाने के कारण धीरे धीरे यह विचार अपने तरीके से लुप्त होने लगा। बल्कि ऐसा कहा जा सकता है कि यह दीन इलाही एक तरह का विचार था, एक तरह की विचारधारा थी, धर्म नहीं था। और यदि हम इसे विचारधारा माने तो निश्चित रूप से ये कम संख्या किसी तरीके से हमें विचलित नहीं करती। ये एक तरीके से आचार संहिता थी, शिष्टाचार संहिता थी। इस दीन इलाही में भोग, घमंड और इसके साथ निंदा करना, किसी पर कलंक लगाना, किसी पर दोष लगाना, ये तो स्पष्ट रूप से वर्जित था, मनाही थी। यानी बुरी बातें, बुरी बातों से दूर रहना, यह इस विचारधारा का एक मुख्य हिस्सा था और सहनशीलता और संयम दीन इलाही के मुख्य स्तंभ थे। तो इस प्रकार हम देख सकते हैं कि कैसे मुगल साम्राज्य के जो इतिवृत्त हैं उसके माध्यम से और अन्य ऐसे स्रोतों से जिनसे इन ग्रंथों की बातों की पुष्टि होती है, इतिहास के पुनर्निर्माण में मदद मिली है। और जैसा पूर्व में ही बताया गया, इस पुनर्निर्माण में कई भ्रांतियां भी दूर हुई हैं। उदाहरण के लिए औरंगजेब के बारे में जो पूर्व पूर्व समझ थी उसमें बदलाव आया है।